तो दोस्तों, आज हम जानेंगे दुनिया के top 10 super car जो मिडिल क्लास के लोग कभी नहीं खरीद सकते हैं। तो चले वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर 10 पर आती है फेरारी दो से चार जीटीओ, जिसकी पूरी दुनिया में सिर्फ 36 यूनिट ही मौजूद है। फरारी दुनिया भर में बेहतरीन और बेहद तेज रफ्तार कारें बनाने के लिए जानी जाती है और इस कंपनी की विंटेज कारों की कीमत भी आज के ज़माने में बहुत ज़्यादा है। नंबर नौ पर आती है Mercedes Benz C L K G T R, जिसकी पूरी दुनिया में सिर्फ 25 यूनिट ही मौजूद है। इस कार को और भी खास बनाते हुए इसे सड़क पर वैध बनाने के लिए संशोधित किया गया है। एमजी के इंजीनियरों की एक टीम ने निजी रेसिंग टीम लारबरे कंपटीशन से मैकलेरन F1 GTR chassis खरीदकर सीएल के जीटीआर को जीवंत बना दिया। नंबर आठ पर आती है लैम्बोर्गिनी वेनेनो, जिसकी पूरी दुनिया में सिर्फ 14 यूनिट ही मौजूद है। इस कार की कीमत इंडिया में लगभग 45 करोड़ रुपए है। नंबर सात पर आती है बुगाटी सेंटोडिएसी। इसकी पूरी दुनिया में सिर्फ 10 यूनिट ही मौजूद है। बुगाटी सेंटोडिएसी इसकी कीमत लगभग चौंसठ करोड़ रुपये बताई जा रही है। नंबर छह पर आती है फेरारी जे फिफ्टी। इसकी पूरी दुनिया में सिर्फ 10 यूनिट ही मौजूद है। नंबर पांच पर आती है कोनिगसेग ट्रेविटा। इसकी पूरी दुनिया में सिर्फ तीन मिनट ही मौजूद है। कोनिगसेग ट्रेविटा प्राइस 4.8 मिलियन और आज 36 करोड़। नंबर चार पर आती है लैम्बोर्गिनी अवेंटाडोर। इसकी पूरी दुनिया में सिर्फ सिंगल यूनिट ही मौजूद है। लैम्बोर्गिनी एवेंटाडोर की कीमत 5.01 करोड़ से शुरू होती है। नंबर तीन पर आती है कोनिगसेग वन, जिसकी पूरी दुनिया में सिर्फ सिंगल यूनिट की मौजूद है। नंबर दो पर आती है बुगाटी ला वॉइचर नॉयरे। इसकी दुनिया में सिर्फ सिंगल यूनिट्स ही है। इस कार की कीमत 12.5 मिलियन डॉलर यानी लगभग 88 करोड़ रुपए है। इस कार का नाम ला वॉइचर नॉयर है। बुगाटी शुरू से ही महंगी और तेज रफ्तार कारों को पेश करने के लिए मशहूर रहा है। कंपनी ने अपनी इस कार को जिनेवा मोटर शो में दुनिया के सामने प्रदर्शित किया है। नंबर एक पर आती है rollsroyce. इसकी पूरी दुनिया में सिर्फ सिंगल यूनिट्स ही मौजूद है। rollsroyce होल्डिंग्स पीएलसी एक ब्रिटिश बहुराष्ट्रीय एरोस्पेस और रक्षा कंपनी है, जिसे फरवरी 2011 में शामिल किया गया था। कंपनी rollsroyce का मालिक है, जो 1904 में स्थापित एक व्यवसाय है, जो आज विमानन और अन्य उद्योगों के लिए बिजली प्रणालियों का डिजाइन।